कैसे हो छोटे निया आईए आईए नकाप पोस जी इस सवारों के मुख्या तिती आप ही हो और पुन्य तिती भी आपकी ही मनाई जाएगी आज आज पुन्य और पवित्रत दोनों ही तिती आएंगी लेकिन तुम्हारी भैरानी ही वैसे है कहाँ वो मैडम कुछी देर में वो नकाप पोश मेरे कदमों में होगा सर्वकाल और उसके बाद में उसके हलक में अपना पंजा डाल कर निकल वाही लोंगी के आखिर वो छुपी होई शक्ति कहा है जिसका रास्ता तुम्हे उसे बताया है भैरानी तक तुम्हे पोचना है तो इस नक्षे का इस्तिमाल करना होगा ये अभी हम यहां है अगर तुम्हे भैरानी तक पोचना है तो यहां जाना होगा सर्वकाल मन दिये समझे ये लो कहा गया अर इससे पले मैं इसका मजाक उड़ा हूँ यह खुदी उड़ लिया और रही पाद तुम्हारे चक्र व्यूंकी को तुम्हे ने तोड़ ही दिया सर्वकाल अब ना तो वो नकाग पोश बचेगा और ना ही वो छुपी हुई शक्ति लगता है तुम्हारा बुढ़ापा शुरू हो रहा है सर्वकाल इसलिए तुम अपनी हार देखकर रोने की बजाए खुश हो रहे हो तुमने चक्र व्यू तोड़ा नहीं है बलकि उसमें और भी ज्यादा उलच चुकी हो तिमनासा क्यूंकि नकाग पोश को मैंने छुपी शक्ति तक पहुँचने की सिर्फ एक पहेली बताई है कोई पता नहीं बताया है और अगर तुमने उस पहेली को हल भी कर लिया तो उस चुपी शक्ति तक पहुचने का सिर्फ द्वार मिलेगा तुम्हें उस द्वार के पीछे एक पूरा माया जाल है उसे तुम कैसे तोड़ोगी तिमनासा क्योंकि उसे तोड़ने के लिए तुम्हें एक और शक्ति का सहारा लेना पड़ेगा तिमनासा को चेतावनी मत तो सर्वकाल तुम शैद भूल रहे हो के परी लोग से जब मुझे बाहर निकाला गया था तो मुझे शक्ति हीन निकाला था लेकिन उसके बाद मैंने तुम्हें ही अपना बंदी बना लिया था इस भ्रम में मत रहना के तिमनासा को किसी माया जाल में फसाया जा सकता है लो आ गया मेरा शिकार खुद ही अपना सर मुझे उपहार में देने आ गया अपने उड़न खटोले पर ये उड़न खटोला नहीं मेरी बाइक है अगर कहो तो एक राउंड गुमा के ले आओ शेरनी की गुफा में आकर उसी से होश्यारी कर रहे हो कहीं ऐसा नहों कि मुझे घुमाने के चक्कर में खुदी घुम जा तिमनासा तुम तो बिल्कुल समुद्र में डूपती हुई नाओ की तरह लग रही हो एक्दम थर थर आ रही हो क्यों? थर थर आओगे तो तुम एकि तुम्हारे पास बस पीस पल बच्चे हैं अभी जो लोग तुम्हें प्रिट्वी पर बेसुद दिखाई दे रहे हैं ना तो बहुत जल्द अपना दम तोड़ देंगे इसलिए अगर तुम चाहते हो कि वो सब जिन्दा रहें तो मेरे साम में आओ खुपने तीक और गिड़ गिड़ाओ तो मैं तुम्हें उस विशाणू की दवा तुम्हें दिये तुम्ही लेकिन अगर तुम्हें ऐसा नहीं किया तो तुम्हारे प्रिथी वासी उन सब की मौत के जिम्मेदार तुम होगी एक बात बताओ मैं तुम्हारी बात पर विश्वास क्यों करूँ तुम मुझे साबित करके बताओ कि यही असली डवाई है कर सकती हो यह साबित मुझे पता था कि तुम ऐसा ही कुछ कहोगे हैमार मैंने इसी पल के लिए जबदाली के ऊपर भी विशानों डाल दिये थे जिसके कारण ये गहरी नेंद में था लेकिन अब इस दवा का कमाल देखो आप मुझे पता था आप मुझे टीकर देगी भेमार आप बोलो नकाब पोश मेरे सामने घुपने टेकने के लिए तयार हो ये कीमती दवा लेने के लिए सबर रखो एक क्वेशन है अगर मैं तुम्हारे सामने घुटने टेक दूँगा तो विवान तक ये दवाई लेकर कौन जाएगा जैसे ही तुम आत्म समर्पन करोगे मैं एक जादुई दर्वाजा बनाऊंगी जिसके माध्धिम से मैं ये दवा विवान तक पहुचा दूँगी ठीक है तिमना साथ मैं तीन तक गिनती गिनूँगा और जैसे ही ये दवाई विवान तक पहुच जाएगी मेरी बाइक और मेरी लाइफ दोनों की चाबी तुम्हारे हाथों में होगी मन्जूर है वन टू ट्री ट्री अटा दो इस नगाब पोश्कान नगाब आँ भैरानी उतार दीजे दो आटाएगगे यविवागे ये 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 विंनासा दू? तिम्नासा यह एतने सारे नकाब पोश कहां से आ गए है? नकाब उतारने की होबी है ना तुम्हारी तिम्नासा? तो आओ, जी भरके अपनी होबी पूरी कर लो! तुम्हारी पूरी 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 गलत जवाब वानी? वानी? फिर से गलत सौ मैं लगा धागा, चोर निकल के भागा जान सको तो जान लो कौन है कोयल और कौन है कागा असली नकाब पोश तो वही है जो सबसे पहले मेरे सामने आया था और जो इस वक्त उस रसी में बदा हुआ है हेलो टेमी आँटी, लॉंग टाइम, बूजी हाँ यह क्या है? यह यह वाइरस है जिसका प्रसाद आप लोगों में बाट रही थी अब अंतर से वित्ता है कि यह वाइरस वह बाले वाइरस से सुपचास कुना ज़र्दे पावर्फुल है कुछ समझी डिम्मी अंडी? तुम मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो वो भी उस वक जब कुछी पलों में धर्टी के सारे लोग मौत की नींद सो जाएंगे विसे अच्छी कोशिश की तुमने यहां अंधेरे में तीर चलाने से कुछ नहीं होगा तुम्मी अंटी, मैं अंधेरे में तीर नहीं चला था हूँ और अगर आपको फिर भी लग रहा है कि मैं तुक्का मा रहा हूँ और यह वाइरस नकली है तो, वेट अच्छाएंड तो, वेट अच्छाएंड तो, वेट अच्छाएंड अच्छाएंड प्लेसियू नॉट बच गई खत्रे की खंटी तुम्नासा, तुम्हें चिंता करने की कोई जुरोद नहीं है तुम्हारे पास इस विशाणों की दवा है ना नहीं भैमार उस सारी शीशिया तूट चुकी है बस एक शीची बची थी इस नकाब पोश को फसाने के चक्कर में वो भी मेरे हाथ से फिसल का तूट दे अब आया ना उट पहाड के नीचे सॉरी, उट नी बहुत अच्छे विवान अब भलाई इसी महें तुम्हाब पोश को आजाद कर दो और विग्यानिकों के याददाश वापस लोटा दो ताकि वो विशानी की डवाईया दना सके दुनिया के लिए नहीं तुम्हाब नासा लेकिन तुम्हे खुद की जान बचाने के लिए करना पड़ेगा वैसे तो मुझे चेस बहुत ही बोरिंग गेम लगता है लेकिन मेरा चेकमेट कैसा लगा डियर नकापोश दोस्त चेकमेट तो बहुत अच्छा लगा अविवान अब इजाज़त हो तो मैं चेक आउट कर लूँ अलविदा टिम्मी अंटी तो तुम्हारा माच्प निकालने में फेल होके लेकिन मैं एक दिन जरूर काम्या पहूँँगा अब अगर आपकी हिसाज़त हो तो चले लापोरेटरी आपका इलाट भी तो करना है यहरा वाइरस के अंटी नोट का पहला बैच और मेरे साइंटिस्ट नेक्स बैच के लिए अलड़ी तैयारी कर रहे है पानी परी हमें दवाई तो मिल गई अब दुनिया के सारे इंफेक्टेड लोग तक यह दवाई हमें जल चल पहुचानी होगी ठेके विवाद, मैं सभी नदी और कुओं में यह दवा मिला देती हूँ ताकि जादे-जादा लोगों को यह दवा मिल सके और मैं तुरंट जाकर इस दवाई से वाईव परी को ठीक करती हूँ उसके ठीक होते ही वो इस दवा को हवा में मिलाते कि गुड आडिया, दुनिपरी, अगर यह दिवा हवा में मिलगे, तो एक ही सेकंड में दुनिया के हर इंफक्टेड लोगों तक पहुच जाएगी। तुम्हें नहीं रखता विवान, कि आज हमें दुनिया से तिमनासा नाम का महा विशानू खत्म कर देना चाहिए। श्यारद्वानी परी। खबरतार विवान। छोड़ दो मुझे, नहीं, नहीं, छोड़ दो। तिमनासा को मार लो या अपनी दुनिया को बचा लो। बचाओ, बचाओ मुझे। धर्म संकट महसूस हो रहा है न विवान। तिमनासा को मारने चले थे। अपनी प्योरी पृत्वी को बचाओ, समझे। तुमारे पास समय नहीं है। चुनाफ करो जल्दी। विवान। ओक्योके। रिलाक्स भैमार। अत्ता सेंटिमेंटल होने की जरूरत नहीं है। एक काम करता है। आप उदर से सेंटिस सर को रिलिश कीजे। और मैं ये आटिटोट आपकी तरफ फेगता हूँ। एक दो तीन संबल की आज तो तुम्हें एक्शेंज ओफर की कारण बच गई डिम में अंडी। लेकिन आप प्रॉमिस। किसी ना किसी देन। तुम्हारी लाइफ की आखरी ओवर में। मैं ही तुम्हें क्लीन बॉल्ट करूंगा। यूब यूचर यूब रड़ यूब यूब यूव कर दो कर दो कर दो कर Warm K मुम्मी, मुम्मी, प्लीज आखके खोलिये, दादा जी दादा जी, मुम्मी, मुम्मी, अब टीक हो न, विवान, तू ठीक है न, बिटा, हाँ देवु, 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 तुम ठीक हो न, बिटा, हाँ खुशी, खुशी का है, वो ठीक तो है न, ये लो, बेवोश आप हो गए थी, और होश में आती, सबसे पहले आपके मुझे से निकल रहा, कि मेरी बच्चे तो ठीक है न, मा, आपके जैसा प्यार दने वाली मा हर बच्चे को मिलेगी, तो समुंदर का पानी भी मिठा हो जाएगा हाँ, बिगर नौट ममी, मैं देवु बईयो और दी दी, एक कम टिप्टॉप हेल्प में, और हाँ, गॉड के शुकर से आपका और दादाजी का इंफेक्शन भी ठीक हो गया है, लेकिन, हम तो यहीं पर हैं, हॉस्पिटल में नहीं गए, क्योंकि हॉस्पिटल तो सारे बि मैं पता था, तो मा, आपको, दादाजी आपको, और दुनिया में जितने भी लोगों को वायरस हुआ है, उन सब को बालवीर ने बचाया है, बालवीर? भालवीर घर आया था, अरे तो तुम ने बालवीर को रोका क्यों नहीं, हम उसका स्वागत सत्कार करते, करुना के अरे दारी इलाइची वाली चाय पिलाते, उसे थेंक्यू कहते है, अरे, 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 दादा जी, बालवीर को आप दुनों को दवाई पिलानी के बाद, और भी लोगों को दवाई पिलानी थी, हाँ, इसलिए हो चला गया, और वैसे भी आपका थेंक्यू इतना लंबा होत है, क्यों पहले ही दूमदबा के बाग गया है, यह विश्ट नागनी के सर्पने तुम्हारे शरीर में डाला है, इसलिए जहर को तुम्हारे शरीर से पूरी तरह वही निकाल सकती है एक बात तो साबित हो गए, कि उस नकाब पोश का वीर लोग के साथ कोई ना कोई संबन तो जरूर है नहीं तो वो चूजा अपनी फॉज को लेकर वहाँ नहीं आता लेकिन नागनी ने कहा था कि उसके एक साफ ने उसे डस लिया था मेरे एक साफ ने उस नकाब पोश को दस लिया है और बहुत जल्ब जहर का प्रभाव उसके शरीर में फैल जाएगा और उसकी मौत हो जाएगी लेकिन फिर भी उस नकाब पोश पर जहर का असर नहीं हो इसका मतलब उस बुढ़े शेर ने उसकी मदब की होगी प्रमान की कोई भी दवा या जड़ी भूटी मेरे जहर का प्रभाव अधिक समय तक नहीं रोक सकती और बहुत जल्ब मैं उस नकाब पोश को तुम्हारे सामने लाऊंगी दिना साथ धियान रहे नागिरी मुझे वो जिन्दा चाहिए प्रमोर अप्डेश सब्सक्राइब तो आर चानल क्लिक शो लिंक और अजो वाचिंग वाचिंग विडियो तुम्हारे